अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, welcome to Zarin Saba virtual studio. हमारे इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का बहुत बहुत इस्तकबाल है। तो अब तक अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए देखते हैं हमारा आज का वीडियो। आज हम देख रहे हैं प्री हाई स्कूल SCHOLARSHIP जमात हश्तुम स्टैंडर्ड एथ के लिए ZEHNI AZMAISH, ठीक है, I.Q. ये पर्चा नंबर दो होता है आपका, पर्चा नंबर दो में होता है I.Q. और मैं हूं आपकी मुअल्लिमा Zarin Saba from MCGM virtual classroom Mumbai. तो बच्चों स्कूल बंद है लेकिन तालीम का सिलसिला जारी व सारी रहे, इसलिए हम हर रोज़ एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर होते हैं। तो हम देख रहे थे आपका पहला टॉपिक फ़हम व इदराक, जिसमें हम देख रहे हैं 1.3, 1.1, 1.2 के ताल्लुक से वीडियोस हमारे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है, आप वहां पर उसको देख सकते हैं। तो हम देख रहे हैं ANGREZI HUROOF TEHJI। आज हम देखेंगे ANGREZI HUROOF TEHJI, ठीक है, इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स के बारे में। तो ANGREZI HUROOF TEHJI में आपको पता है ए बी सी डी से लेकर पूरा वाई जेड तक, इस तरह जो है पांच पांच के ग्रोह बनाकर उन पर मुबनी सवालात पूछे जाते हैं। हुरूफ को नंबर शुमार देकर शुरू से आखिर से नंबर देकर बाएं जानिब मुतअय्यन नंबर शुमार, दाएं जानिब मुतअय्यन किया हुआ नंबर शुमार का हुरूफ, हुरूफ से मुतअय्यन हुरूफ लेकर उनसे बामानी लफ्ज़ बनाना वगैरह काम इसमें होते हैं। इस लफ्ज़ में से मुतअय्यन नंबर शुमार का हुरूफ मालूम करना, इसी तरह हुरूफ के मुफरिद आदाद के नंबर शुमार देकर सवाल पूछना, हुरूफ के नंबर शुमार की जमा ज़र्ब करना वगैरह उमूर पर गौर किया जाता है। ठीक है, यानी आपको ए से लेकर जेड तक जो आप, आपकी ए बी सी डी है उसमें कुछ अल्फ़ाबेट्स के ग्रुप्स बनाकर दिए जाएंगे। हर सवाल में अलग अलग तरह के ग्रुप्स हो सकते हैं और आपको कभी कहा जाएगा कि इससे कोई बामानी लफ्ज़ बताइए, कभी आपसे पूछा जाएगा कि दाएं से पहला लफ्ज़ बाएं से दूसरा लफ्ज़ जो है क्या है वो बताइए, या कभी आपको मुफरिद आदाद के नंबर शुमार देकर सवाल पूछे जा सकते हैं, या कभी ताक अदद में आपको कहा जाएगा कि आप नंबरिंग कीजिए और फिर आप जो है सवालात के जवाबात दीजिए। गर्ज़ के किसी भी नौइयत के सवाल यहाँ पर पूछे जा सकते हैं। ठीक है, 1.3 ANGREZI HUROOF TEHJI हम देख रहे हैं। तो चलिए इसका पहला सवाल देखते हैं। मिसाल नंबर एक देखते हैं। हुरूफ तहजी ग्रुप बने हुए हैं, ठीक है, वाई तक दिया हुआ है। इसमें दी हुई हुर्फ तहजी में दरमियान में आने वाला हुर्फ के दोनों जानिब गैर मसावी फासले पर वाक़ हुर्फ की कौन सी जोड़ी है। ठीक है, क्या बताया गया कि ये जो हुरूफ तहजी है, देखिए ग्रुप बने हुए हैं ए से लेके ई तक, पांच का एक ग्रुप है, फिर एफ से जे तक एक है, के से ओ तक एक है, पी से टी तक एक ग्रुप है और यू से वाई तक एक ग्रुप है। तो ऐसे पांच पांच के ग्रुप बने हैं और पूछा गया है दी हुई हुर्फ तहजी में दरमियान में जो आने वाला हुर्फ है उसके दोनों जानिब गैर मसावी फासले पर वाक़ हुर्फ की कौन सी जोड़ी है। ऑप्शन दिए हुए हैं I Q, S F, F T और सी डब्ल्यू। तो वजाहत देखते हैं। हुर्फ तहजी में दरमियानी हुर्फ, पूरी अगर हम हुर्फ तहजी देखें तो इसमें दरमियानी हुरूफ एम है। इसके दोनों जानिब चौथे नंबर पर, सातवें नंबर पर, दसवें नंबर पर बिल तरतीब I Q, F T, C W ग्रोह हैं, लेकिन एम के दाएं जानिब छठे नंबर पर एस और बाएं जानिब सातवें नंबर पर एफ है, इसलिए ये जोड़ी गैर मसावी फासले पर है। यानी अगर हम बाकी जोड़ियों को देखते हैं, सवाल में क्या पूछा, गैर मसावी फासले पर वाक़ जोड़ी हमें बतानी है। अगर हम बाकी जोड़ियां देखते हैं, जैसे I Q देखते हैं, एफ टी देखते हैं, सी डब्ल्यू देखते हैं, तो ये जो है मसावी फासले पर है। जैसे अगर हम एम से लेफ्ट हैंड साइड ऊपर देखिए, ये एम है, यहाँ से एक, दो, तीन, ये चौथे नंबर पर आए है, ठीक है, और यहाँ राइट हैंड साइड में एक, दो, तीन, चौथे नंबर पर क्यू है। तो ये आई और क्यू का फासला बराबर है, वैसे ही एफ और एस का फासला जो है बराबर नहीं है। अगर हम ये एफ और एस का फासला यहाँ पर देखते हैं तो ये पाँच छः, ये छठे नंबर पर है, जबकि ये पाँच छः और ये सातवें नंबर पर है। इसके बाद अगली जोड़ी है एफ और टी। देखो एफ और टी ये जो जोड़ी है ये बराबर है, सेवन सेवन, ये बराबर फासला है, ये बराबर फासला है। सी डब्ल्यू देख लेते हैं, ये जो सी और डब्ल्यू है देखिए सात, ये आठ नौ दस, तो ये भी यहाँ पर है सात आठ नौ दस, तो ये भी जोड़ी जो है मसावी फासले पर है। सिर्फ ये एक जोड़ी है एस एफ जो गैर मसावी फासले पर है। तो हमारा आंसर है ऑप्शन नंबर टू। ठीक है, आपको इस तरह से पता है ना, आंसर शीट आपकी अलग होगी, क्वेश्चन पेपर आपका अलग होगा, और आंसर शीट में इस तरह से चार ऑप्शन दिए हुए होंगे, वन टू थ्री फोर, और सही ऑप्शन को आपको जो है क्या करना है, दायरा बनाना है, हाईलाइट करना है। सही ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर टू। ठीक है, तो ये हमने पहला, पहली एग्जाम्पल, पहली मिसाल हल कर ली। अगली, अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, दिए हुए HUROOF TEHJI में मुतबादिल से नंबर शुमार के हुर्फ लेकर बामानी लफ्ज़ बनाए तो कौन से मुतबादिल से बामानी लफ्ज़ नहीं बनेगा। ठीक है, यानी चार ऑप्शन दिए हैं, चार में से तीन से बामानी लफ्ज़ बनता है, एक से बामानी लफ्ज़ नहीं बनता और वो हमें ढूंढना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर नंबर्स दिए हुए हैं ऑप्शन में, थर्टीन, फिफ्टीन, फिफ्टीन, फोर्टीन, इस तरह से नंबर दिए हैं और उनसे पूछा है कि बामानी लफ्ज़ कैसे बनेगा। तो हमें क्या करना है, हमारे पास HUROOF TEHJI है ए से लेके जेड तक, हम इसको नंबरिंग करेंगे। नंबर करने के बाद यानी ए को वन, बी को टू, सी को थ्री, डी को फोर, इस तरह से हम पूरी नंबरिंग एंड तक करेंगे और फिर हम देखेंगे कि हर नंबर जो ऑप्शन में नंबर्स दिए हुए हैं वो हर नंबर के नीचे अल्फ़ाबेट जो है कौन सा है, फिर हम वो अल्फ़ाबेट को पिक करेंगे और हम उससे एक लफ्ज़ बनाने की कोशिश करेंगे। तो चलिए देखते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए हम इसको नंबरिंग कर देते हैं, ए को वन, बी टू मैं नीचे लिख रही हूँ ताकि जंबल ना हो, C three, then D four, E है फाइव, एफ है six, then seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, M पे थर्टीन, यहाँ है fourteen, then O is fifteen, P is sixteen, Q is seventeen, R is eighteen, S nineteen, T है ट्वेंटी, Then U है ट्वेंटी वन, वी है twenty two, W is twenty three, Y X is twenty four and Y is twenty five. ठीक है, नाउ अभी हम ऑप्शन नंबर वन देखते हैं। ऑप्शन नंबर वन में दिया है थर्टीन, थर्टीन का मतलब है ये हो गया एम, फिफ्टीन, फिफ्टीन है ओ, देन अगेन फिफ्टीन है ओ, देन है फोर्टीन यानी एम, तो ये बन गया मून, ये एक बामानी लफ्ज है। अब अगला है ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री से बनता है डब्ल्यू, देन फिफ्टीन से बनता है O, eighteen is stand for R, then eleven क्या है के, तो ये भी एक बामानी लफ्ज बन गया वर्क। देन थर्ड ऑप्शन है सेवन, सेवन है जी, देन फिफ्टीन, फिफ्टीन है ओ, फिर उसके बाद है टू, टू है बी, फोर है डी। तो ये गॉब ऐसा कोई लफ्ज नहीं होता, तो ये इससे एक बामानी लफ्ज नहीं बन रहा है। तो हमको तो हमारा जवाब मिल गया कि ऑप्शन नंबर थ्री रहेगा, पर ऑप्शन नंबर फोर देख लेते हैं कि क्या आंसर होगा इसका। ऑप्शन नंबर फोर में है डी, तो फोर तो ये है डी, देन वन ये है A, then twenty is T, then five is E, तो दिस इज डेट। ठीक है, तो ये भी एक बामानी लफ्ज है। तो बामानी लफ्ज किससे नहीं बन रहा है, सिर्फ ऑप्शन नंबर थ्री में नहीं बन रहा है। तो सवाल में यही पूछा गया था ना कि किससे बामानी लफ्ज नहीं बनता वो बताइए, तो तीन से नहीं बनता, तो करेक्ट आंसर है थ्री। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, आंसर शीट में जो थ्री दिया हुआ है उस दायरे को कलर से और सॉरी पेन से हम पूरा फिल कर देंगे। अगला सवाल, मिसाल नंबर थ्री, दिए हुए HUROOF TEHJI में मुतबादिल में से कौन से हुर्फ का नंबर शुमार कामिल मुरब्बा अदद नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पर दिया है पी ए एच वाई। अभी हमको जो हमने अभी थोड़ी देर पहले नंबरिंग किए थे वो आप एक बुक पर नंबरिंग लिख कर रख लीजिए। मैं आपको यहाँ पे डायरेक्टली बता रही हूँ कि वाई पे नंबर आया था ट्वेंटी फाइव, एच पर आया था एट, ए पे आया था वन और पी पर आया था सिक्सटीन। ठीक है, तो जिसमें से 25 किसका मुरब्बा है, हमको मालूम है 25 मुरब्बा है पाँच का, और आठ किसी का मुरब्बा नहीं है, एक का तो एक ही है। चार किसका मुरब्बा है, सॉरी सोलह किसका मुरब्बा है, चार का। चार चौक सोलह होते हैं, पाँच पंजे पच्चीस होते हैं, एक एक का एक होता है, लेकिन एट किसी का भी मुरब्बा नहीं है, आठ किसी का मुरब्बा नहीं है, तो आठ कामिल मुरब्बा अदद नहीं है, इसलिए आठ जो है वो इस ग्रोह से गैर मुताल्लिक है। तो आठ किसके लिए है, एच के लिए है। एच कहाँ है, ऑप्शन नंबर टू में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर टू हमारा आंसर होगा। ठीक है, तो हम इसको फिल कर देंगे, option number two is right. मिसाल नंबर पाँच, दिए हुए हुर्फ तहजी में ज़ैल के मुतबादिल में हुरूफ के तरतीबी नंबरों का हासिल ज़र्ब कौन से मुतबादिल में मुख्तलिफ आएगा। ठीक है, तो यानी इसका मतलब है कि जो नंबर्स दिए हुए हैं यहाँ पर, सॉरी अल्फ़ाबेट्स दिए हुए हैं, अगर हम इसके नंबर देखें, तरतीबी नंबर देखते हैं, तो सबका आंसर सेम आएगा, सिर्फ एक का मुख्तलिफ आना चाहिए और वही जो है हमारा जवाब होगा। तो चलिए देखते हैं, हमने नंबरिंग लिख के रखे ना, मैंने आपको बोली हूँ कि एक बुक पर नंबरिंग लिख कर रखिए, हमको ये बार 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 काम आएगा यहाँ पर। तो पहले है बी डी सी बी, तो बी दो, डी डी फोर, सी थ्री और बी वापस से टू। तो अब हम इसकी ज़र्ब कर लेते हैं, चार दूनी आठ, आठ तिया चौबीस, चौबीस दूनी होते हैं अड़तालीस। ठीक है, फिर उसके बाद F H A A, F है सिक्स, एच है एट, ए है वन और ये है वन। ठीक है, आठ छंग होते हैं अड़तालीस, अड़तालीस एक अड़तालीस, अड़तालीस एक अड़तालीस, तो ये भी आंसर फोर्टी एट हो गया। फिर H C A B, H है एट, सी है थ्री, ए है वन और बी है टू। तो अब हम इसको कर लेते हैं, आठ तिया चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, अड़तालीस एक अड़तालीस। Option number three F B F A, F five B two, फिर एफ फाइव ए वन। पाँच दूनी दस, दस पंजे पचास, पचास एका पचास। तो ऑप्शन नंबर फोर का आंसर अलग आ रहा है, बाकी तीनों का आंसर फोर्टी एट आता है, तो ऑप्शन नंबर फोर जो है हमारा जवाब होगा। ठीक है, क्योंकि क्या पूछा गया है, हुरूफ के तरतीबी नंबरों का हासिल ज़र्ब कौन से मुतबादिल में मुख्तलिफ आ रहा है, तो मुतबादिल नंबर चार में ये मुख्तलिफ आ रहा है। ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर में मुख्तलिफ आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर फोर हमारा आंसर है।
अगला सवाल, दिए हुए हुर्फ तहजी में से हर ग्रोह से पहला, तीसरा और पांचवा हुर्फ लेकर पंद्रह हुर्फ वाला नया हुर्फ तहजी बनाए। तो हर उस नए हुर्फ तहजी में से आखिर से नौवे हुरूफ के दाएँ जानिब तीसरा हुर्फ कौन सा होगा? अब क्या करना है, हमारे पास तो ग्रुप बने हुए हैं ए से लेके वाई तक फाइव ग्रुप से, ठीक है? लेकिन यहाँ पे बोल रहा है कि हर ग्रोह से पहला लेना है, तीसरा लेना है और पांचवा हुर्फ लेना है और इस तरह से पंद्रह हुर्फ वाला नया हुर्फ तहजी बनाएँगे हम, ठीक है? तो हमें क्या लेना है, पहला, तीसरा, पांचवा। तो ये हमारे पास फाइव के ग्रुप्स ठीक है, ए से लेकर ई तक, फिर एफ से जे, के से ओ, पी से टी और यू से डब्ल्यू। तो ये फाइव फाइव के ग्रुप है। इसमें पहला लेना है, ये तीसरा हो गया, ये पांचवा, फिर पहला, फिर तीसरा, फिर पांचवा, फिर पहला, फिर तीसरा, फिर पांचवा, यानी एक एक छोड़ के लेना है। पहला, तीसरा, पांचवा, पहला, तीसरा, पांचवा, इस तरह से लेना है। तो ये नया हुर्फ तहजी बन गया जिसमें पंद्रह हुर्फ है। अब इसमें पूछा है इस नए हुर्फ तहजी में आखिर से नौवे हुर्फ के दाएँ जानिब तीसरा हुर्फ कौन सा है। आखिर से नौवा हुर्फ अब हम देखेंगे, यानी हम पीछे से काउंट करेंगे। One two three four five six seven eight nine, ठीक है। आखिर से नौवा हुर्फ के है। अब उसके दाएँ जानिब, ठीक है, तीसरा हुर्फ, दाएँ जानिब तीसरा हुर्फ वन टू थ्री, वो है पी। तो अब पी कहाँ दिया है, पी दिया है ऑप्शन नंबर टू में, तो ऑप्शन नंबर टू हमारा सही जवाब है, ठीक है। तो हम इसको क्या कर देंगे, फिल कर देंगे। दिए हुए हुर्फ तहजी में हुर्फ इल्लत के नंबर शुमारों की जमा कितनी है। तो अब यहाँ पे सवाल उठता है कि हुर्फ इल्लत क्या होते हैं, तो इसको हम इंग्लिश में कहते हैं वाउल्स, ठीक है। आपको पता है ना, there are five vowels, A E I O U. तो हुर्फ इल्लत या वाउल्स जो हैं वो है ए ई आई ओ यू और इनके नंबर शुमार हैं। अगर हमने, मैं आपको बोली थी, मैंने आपको कहा था ना कि नंबरिंग करके रखिए, तो हम इनके नंबर्स डायरेक्टली देख लेते हैं। एक, it stands for one, E five, I nine, O fifteen, U twenty one. तो अब हम इनकी जमा करेंगे, ठीक है, हुर्फ इल्लत की जमा करते हैं तो ये आता है फिफ्टी वन। तो आंसर फिफ्टी वन दिया है ऑप्शन नंबर फोर में, तो ऑप्शन नंबर फोर जो है हमारा सही जवाब है।
दिए हुए हुर्फ तहजी में इक्कीस हुरूफ इक्कीसवां हुर्फ एक मर्तबा, बारहवां हुर्फ तीन मर्तबा और दूसरा हुर्फ एक मर्तबा और पच्चीसवां हुर्फ एक मर्तबा लेकर उनसे बामानी लफ्ज़ बनाएं तो उसका आखिरी हुर्फ कौन सा आएगा? ठीक है, तो पहले हमको देखना पड़ेगा कि क्या लफ्ज़ बनता है। इक्कीसवां हुर्फ यू, बारहवां हुर्फ तीन मर्तबा यानी एल तीन दफ़ा रहेगा, बी एक बार, पच्चीसवां हुर्फ वाई एक बार, तो U L L B Y और उससे हम अगर बामानी लफ्ज़ बनाते हैं तो ये बनता है लूलाबाई, जिसको हम URDU में कहते हैं लोरी। ठीक है, तो इसका आखिरी हुर्फ है वाई, तो ऑप्शन नंबर थ्री हमारा सही होगा वाई। ठीक है, option number three is the right answer. तो हम उसको क्या कर लेंगे और वहां पर आंसर शीट में हम उसको फिल कर देंगे। अगला देखते हैं सवाल। मिसाल नंबर ग्यारह, दिए हुए हुर्फ तहजी के हर हुर्फ को उनके नंबर शुमार के दुगना कीमत दे तो पोर के हुर्फ की कीमतों की जमा कितनी आएगी? ठीक है, सेम नौयत का सवाल है। हम अब तक नंबरिंग्स देख रहे थे, अब नंबर को दुगना करना है, यानी जितना भी नंबर वहां पे दिया है हम उसको डबल करेंगे और फिर उसकी जमा करेंगे। जैसे हमने लास्ट जो हुर्फ इल्लत वाउल्स वाला क्वेश्चन था, है ना, हमने वहां पे खाली प्लस किए थे, अब यहाँ पे दुगना करके प्लस करना है। तो पोर के अगर नंबर शुमार देखें हम तो ये बिलतरतीब होते हैं सिक्सटीन, फिफ्टीन, ट्वेंटी वन और एटीन। ठीक है, तो एक्चुअली ना आपको ये याद हो जाना चाहिए कि ए से लेके वाई तक अगर पहले नंबर पर ए है तो वन और बी को टू, ये नंबरिंग आपको यहाँ होनी चाहिए। अगर आपसे कोई पूछता है कि पी कौन से नंबर पर आता है तो आपको पता होना चाहिए कि ये सिक्सटीन पर आता है, वाई ट्वेंटी फाइव पर आता है, तो ये आपको याद हो जाना चाहिए क्योंकि इस नौयत के सवाल आगे भी आएंगे। तो पी थर्टी टू अगर हम इसका दुगना करते हैं तो सोलह का डबल होता है, सोलह दूनी बत्तीस, पंद्रह दूनी तीस, इक्कीस दूनी बयालीस, अठारह दूनी छत्तीस। हम इन सब की करेंगे जमा तो इसके दुगना की जमा होती है एक सौ चालीस। तो हमारा एक सौ चालीस सही जवाब है जो दिया हुआ है ऑप्शन नंबर टू में, तो हम ऑप्शन नंबर टू को वहां पर फिल कर देंगे। ये हमारा राइट आंसर हो गया। अगला सवाल।
दिए हुए हुर्फ तहजी के तमाम हुरूफ को माकूस तरतीब से लिखे तो नया हुर्फ तहजी बनता है। तो बताइए किस हुर्फ का नंबर शुमार तब्दील नहीं होगा। ठीक है, यानी जो हुर्फ तहजी दी हुई है हमको उसको माकूस तरतीब में लिखना है और हमको नया हुर्फ तहजी बनाना है। माकूस लिखना है मतलब उल्टा लिखना है। ठीक है, यानी ए बी सी डी हम ऐसे लिखते हैं वाई जेड एंड में, तो अब हम उल्टा लिखेंगे। कहाँ तक लिखेंगे? वाई तक ही लिखेंगे क्योंकि जेड यहाँ पे काउंट नहीं किया गया, ट्वेंटी फाइव ही नंबर्स लिए गए हैं। तो वाई से जब हम उल्टा लिखेंगे तो Y X W V U इस तरह से हम इसको लिखेंगे उल्टा। उल्टा लिखने के बाद नया हुर्फ तहजी बनता है। नया हुर्फ तहजी बन गया तो किस हुर्फ का नंबर शुमार नहीं बदलेगा। देखिए दरमियान में जो दिया हुआ है उसका नंबर नहीं बदलेगा, दरमियान में आता है, यहाँ से बारह वहां से बारह छूट गए, दरमियान में तेरहवा आएगा एम, क्योंकि टोटल पच्चीस है तो इधर बारह उधर बारह चौबीस हो गए, दरमियान में जो बचा वो एम होता है, तो उसकी नंबरिंग नहीं बदलेगी क्योंकि वो तेरह नंबर पर है। तो हम सीधा लिखे या उल्टा एम दरमियान में ही आएगा, तो एम दिया है ऑप्शन नंबर टू में, तो option number two is the right answer. अब ये आपको मश्क के लिए कुछ मैं सवालात दे रही हूँ, या आपको अज खुद हल करना है और इसके सही जवाबात आप हमको कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं या आप अपनी TEACHER को भी सॉल्व करके बता सकते हैं। दिए हुए हुर्फ तहजी में से आखिर से सोलहवें हुर्फ के बाएं जानिब के तीसरे हुर्फ के दाएं जानिब का नौवां हुर्फ कौन सा है। ठीक है, तो नंबरिंग ए बी सी डी की आपको के पास की हुई है, काउंट कीजिए और सही जवाब ढूंढिए। हुर्फ तहजी में जुफ्त नंबर शुमार के बाजू के हुर्फ लेकर नया हुर्फ तहजी बनाए तो उस हुर्फ तहजी के शुरू से आठवां हुर्फ कौन सा है। ठीक है, जुफ्त नंबर शुमार लेना है आपको यहाँ पर और नया हुर्फ तहजी बनाना है और फिर पूछ रहा है शुरू से आठवां हुर्फ कौन सा होगा। दिए हुए हुर्फ तहजी में से कौन से मुतबादिल के हुरूफ के नंबर शुमारों की जमा मुफर्रिद अदद नहीं आएगी। ठीक है, जो हुर्फ दिए हुए हैं यहाँ पर उसको जमा करना है, जमा करने के बाद देखना है कि मुफर्रिद अदद है या नहीं, और जो जिसकी मुफर्रिद अदद नहीं है वो आपका जवाब होगा। तो ये आपको खुद से हल करना है। अगला सवाल, हुर्फ।
TEHJI में हुरूफ को आखिर से नंबर शुमार दें तो ईट हुरूफ के नंबर शुमारों की जमा कितनी आती है? ठीक है, अभी हमने इसी नौयत का एक सवाल पहले हल किए थे ना, उल्टी नंबरिंग अगर हम करते हैं, उल्टी नंबरिंग करने के बाद यानी हम y को नंबर वन देंगे और x को नंबर टू देंगे और ऐसे करके a जो आएगा वहां पर 25 नंबर आएगा, यानी a हो जाएगा 25 नंबर पर। तो ऐसे करके अगर हम ईट पर जो नंबर्स आते हैं हम उसकी जमा करेंगे तो जमा करने के बाद क्या आंसर आएगा वो आपको ढूंढना है, बहुत आसान है ये तो। अगला सवाल है HUROOF TEHJI के हुर्फ के हर ग्रोह को माकूस तरतीब में लिखकर इन ग्रोह में ही हुर्फ रख कर नया हुर्फ TEHJI बनाए तो उस हुर्फ TEHJI से आखिर से सातवां हुर्फ कौन सा आएगा। हुर्फ TEHJI के हर ग्रोह को माकूस तरतीब में लिखना है, यानी पूरी नहीं लिखना है जो हमने ग्रोह बनाया A B C D E, सिर्फ इसको हम, ये हमारा जो पहला ग्रुप है for example A B C D E, हम सिर्फ इसको उल्टा लिखेंगे, यानी हम लिखेंगे E D C B A, फिर अगला ग्रुप ऐसे ही उल्टा, फिर ये अगला होल उल्टा, फिर अगला उल्टा, फिर अगला उल्टा, ठीक है, ऐसे फाइव जो हमारे ग्रुप है वो लिखेंगे और इन ग्रोह में ही वही हुर्फ रखकर नया हुर्फ TEHJI बनाए। तो इस हुर्फ TEHJI में अब आखिर से सातवां, यहाँ से लास्ट से सेवन नंबर काउंट करना है और वो हमको लिखना है। तो आखिर से जो सेवन नंबर पर आएगा वो हमको ढूंढना है, बहुत आसान है, आप अज खुद हल कर सकते हैं। तो आपको सही ऑप्शन ढूंढना है। अगला सवाल, दिए हुए हुर्फ TEHJI में से हर ग्रोह से दरमियानी हुर्फ निकाल कर बाकी हुर्फ से नया हुर्फ TEHJI बनाए तो इस हुर्फ TEHJI से आखिर से सत्रहवां नंबर कौन सा आएगा। हमारे हैं ग्रुप क्या है, A B C D E, ठीक है, ये ग्रुप है हमारा, ये पहला ग्रुप है, ऐसे पांच ग्रुप है हमारे पास। हर ग्रुप से दरमियानी हुर्फ निकालना है, यानी हमने इसमें से सी को निकाल दिए, क्या बचा ए बी डी ई। तो ऐसे ही हर एक से हम निकालते जाएंगे, एक एक चार चार के ग्रुप बनेंगे, नया हुर्फ TEHJI बन गया। अब उसमें से पीछे से सत्रहवां नंबर पे कौन सा हुर्फ आएगा काउंट करना है और लिखना है। ये भी बहुत आसान है, आप आसानी से ढूंढ सकते हैं।
तो बच्चों thank you so much for watching. आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है जो कुछ आज आपको बताया गया वो आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा। अगर आप लोगों के कोई सवाल हैं तो वो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और आगे भी अगर आप आगे भी अगर आप चाहते हैं कि आपको इस तरह के वीडियोस मिलते रहें तो इसलिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो है बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें ताकि आगे आने वाले तमाम नए वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। और हाँ, इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।